रेडल स्नेक साप अपनी पोच से जुन्जुनी की आवाज कैसे निकाल पाता है पूरी वीडियो देखे जानने के लिए इस इंसान ने पोच को दो हिसे में कट करके देखना चाहा अंदर से देखा तो इसको हड्डिया मिलती है जो की खाली शेल्ट से गिरीवी होती है जब लंबी पोच होती है साप की उतनी साप की उमर और जब तक दो हड्डिया नहीं निकलती है जुन्जुनी की आवाज नहीं निकलती है